दोस्तों, आप सभी ने कभी ना कभी कहीं notary attestation जरूर करवाया होगा, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि जो notary वकील होता है, attestation करता है, उसके लिए सरकार ने कुछ रूल्स बनाए हैं और उन रूल्स को जानना notary वकील के लिए नहीं जनता के लिए भी जरूरी है, जिससे कि जनता के साथ कभी भी कोई ऐसी गलती या कोई ऐसा मिसयूज ना हो जाए जिससे कि उसको बाद में पछताना पड़े। तो मैं आज आपको सारा कुछ notary के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, मेरा नाम है साहिल, आप देख रहे हैं bvisitor। आगे बढ़ने से पहले डेली गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट्स चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में जाकर आप देख सकते हैं। देश के सभी राज्यों की योजनाएं चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। आप चाहे यूपी से हो, बिहार से हो, हिमाचल से हो, सारे राज्यों की योजनाएं देखकर उनका फायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले notary वकील ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट अटेस्ट नहीं करता, ऐसा कोई भी दस्तावेज तस्दीक नहीं करता अगर उस पर कोई स्टैंप ना लगी हो। स्टैंप लगना जरूरी है, तभी वो उसको अटेस्ट करता है। और पॉइंट नंबर टू, notary वकील जब भी किसी डॉक्यूमेंट को अटेस्ट करेगा तो हर पेज पर दस रुपए की टिकट और साथ में हस्ताक्षर, ये दोनों काम होने जरूरी हैं। जितने पेज होंगे उतने पेज पर वो टिकट दस रुपए वाली लगाई जाएगी, उसके बाद हस्ताक्षर होंगे पार्टियों के और वो डॉक्यूमेंट वैलिड होगा। notary वकील को सबसे पहले एक रजिस्टर्ड को भी मेंटेन करना होता है, यानी कि एक ऐसा रजिस्टर जिसमें जितनी भी एंट्रीज होंगी पूरे दिन की वो लिखी जाएंगी, जितने भी व्यक्तियों ने notary करवाई है। और इतना ही नहीं, उसके अंदर ये भी लिखा जाएगा जो दस्तावेज पर नंबर डाला जाता है वो भी लिखा जाएगा, साथ में जो है पक्षकार, गवाह, सबके हस्ताक्षर और उनके नाम सब लिखे जाएंगे। अब जो ये रजिस्टर्ड है इसका क्या रोल है दोस्तों, इस पर सारी डिटेल्स लिखने का और जो भी एंट्रीज हैं करने का एक ही मकसद है, अगर न्यायालय में इसकी जरूरत पड़ी तो कोर्ट में जो है जो वकील होगा उसको ये रजिस्टर लेकर आना होगा और वहां पेश करना होगा, जिससे कि ये पता लग जाएगा कि कौन व्यक्ति जो है notary करवा कर गया था, कौन-कौन से गवाह थे, किन किन ने साइन किया था। इससे सारी डिटेल्स न्यायालय को मिल जाएगी, जो कि एक वैलिड डॉक्यूमेंट मान लिया जाएगा। अब एक लास्ट बात मैं इसमें बताने वाला हूं, जब भी आप कोई अग्रीमेंट करते हैं किसी भी व्यक्ति के साथ, याद रखिएगा किसी भी कोरे पेज पर साइन नहीं करना है। और साइन अगर आपने गलती से कर दिया तो वो मिसयूज यानी कि कोई इसका गलत इस्तेमाल कर सकता है। तो सबसे पहले ये बात समझनी होगी, जब भी आप किसी डॉक्यूमेंट पर साइन कर रहे हैं तो आपको पहले वो डॉक्यूमेंट पूरा पढ़ लेना है, उसके बाद ही उस पर साइन करना है। छोटे से छोटा काम भी अगर आपको करना है तो आप नो, जो notary attestation है उसी के माध्यम से करें, जिससे कि आप एक सेफर जो है साइड में रहेंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।